हाई फ्रेंड्स वेलकम टू प्राणालीज रेसिपीज हम लोगों ने गुड की चाय बनाई है तो मैंने यहाँ पे यह पैन में दो कब पानी लिया है तो पानी बॉइल करने के लिए रखा है तब तक मैं मसाला बना के ले लूँगी मैंने यहाँ पे दो लवंगा लिया है औ अब इसका पीस के हम लोग मसाला बनाते हैं फिर यह मसाला रेडी हो गया है एक स्पून मसाला बन गया है तो पानी बॉइल करने के लिए रखा है तो उसमें यह मैं मसाला डालूंगी फिर यह मसाला हो जाने के बाद हम लोग को जिंजर लेना है जिंजर भी मैं वैसे ही पी इसके रेडी है वो भी हम लोग चाय में डालेंगे फिर आपको जितना चाहिए अब उतना जिंजर ले सकते हैं बहुत ही टेस्टी बनती है ती फिर मैंने यहां पर मिंट और तुलसी का पत्ता लिया है तो अभी यह बॉइल होने के लिए रखते हैं तो अभी अच्छे से गुड कौन सा भी लीजिए गुड की शुगर भी आती है वो भी डाल सकते हैं तो अभी उसका कलर चेंज हो जाएगा कलर डार्क होने के बाद हम लोग उसमें चाय पाउडर डालेंगे तो आप कौनसी भी चाय पाउडर ले सकते हैं जैसे कि मैं वाग बकरी वाली चाय जानी के लिए फिर उसको अच्छे से बॉइल होने के लिए रखते हैं मिक्स करके लेते हैं मिक्स होने के बाद चाय का कलर चेंज हुआ है और चाय अच्छे से उबल रही है तो अभी चाय उबल के हो जाने के बाद हम लोग इसमें दूट डालने वाले यह वाग बकरी का च तो मैं यह ब्रिटिश होल मिल्क यूज करती हूँ तो अभी चाय उबलके रेडी है एक कब डूद डालना है उसके अंदर तो दूद डालने के बाद फिर थोड़ा सा पाच मिनिट तक पकाते हैं बॉइल होने के लिए रखा है अभी यह बॉइल होके रेडी है और हमारी चाय अभी रेडी है पीने के लिए तो गुड़ की चाय आप घर में जरू ट्राइ कीजिए बहुत ही टेस्टी बनती है हेल्दी होती है तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच फूर वाचिंग